नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to this most comprehensive and to the point analysis of this year's economic survey. And so as we are moving ahead from volume 2 chapter 1, तो ये आपके सामने मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ अब chapter 2 of volume 2 which deals about the fiscal developments. इस पूरे चैप्टर में जितने भी fiscal डेवलपमेंट्स हमारे इस साल हुए हैं उसको हम देखने की कोशिश करेंगे, जिसमें सबसे पहला आपको ऑफ कोर्स जो चीज़ देखना चाहिए थी और जो देखने को मिलेगी as expected due to this unprecedented crisis, it is about the shortfall in revenue collection. क्योंकि हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी में हम सब जानते हैं किस तरीके का इंटरप्शन आया, तो ये देखना बिल्कुल लाजमी था। And also because our government is trying to increase the money supply in the market by borrowing, तो यहाँ पे ग्रॉस मार्केट बोरोइंग जो है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट की फॉर 2020-21, इसको भी रिवाइज करा गया, जो कि बजट एस्टिमेट में पेश की गई थी 7.1 लाख करोड़ रुपीस की, उसको बढ़ा के कर दिया गया 12 लाख करोड़ रुपीस। हाँ, अब आपके सामने ये दो शब्द आए हैं, क्योंकि इसको समझना भी बहुत ज़रूरी है कि ये बजट एस्टिमेट क्या होता है और इसको रिवाइज करके बढ़ाया क्यों गया है। तो चलिए मैं आपको बजट की एक सबसे पहले बहुत ही बेसिक चीज़ बताता हूँ, difference between actual data, budget estimate and revise estimate. तो सबसे पहले यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक्चुअल डाटा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बजट एस्टिमेट, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिवाइज्ड एस्टिमेट और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फिर से बजट एस्टिमेट। अब ये क्या है मैं आपको ये समझाता हूँ। देखिए तो दोस्तों, मैं मान लेता हूँ कि हमारा जो बजट है, और मान क्या लेता हूँ, हमारा जो बजट है ये हुआ ही था एक्चुअल में, टेबल्ड हुआ था फेब में। अब ये जो फेब है, ठीक है, अभी क्या चल रहा है हमारा 2021, मगर ये कौन सा फाइनेंशियल ईयर कहलाएगा अगर कोई पूछे तो, तो वो कहलाएगा 2020-21। ठीक है, अगर आप इतना समझ गए तो बाकी की बात तो आप समझ जाओगे बहुत आसानी से। कैसे? क्योंकि 2020-2021 में जो हम बजट पेश करेंगे वो कब का रहेगा, 2021-2022 का। तो ये जो बजट एस्टिमेट आएगा यहाँ पे, ये कि-, किसका आएगा, जो हमारी गवर्नमेंट बताएगी कि हम 2021-22 में इतना पैसा जुगाड़ लेंगे, इतने रेवेन्यू रिसीप्ट्स, इतने नॉन रेवेन्यू रिसीप्ट्स, इतना एक्सपेंडिचर हम ये करेंगे। तो ये जो बजट एस्टिमेट रहेगा ये कब का रहेगा, 2021-2022 का। चलिए बहुत अच्छी बात है, आप समझ गए।
फिर क्योंकि हमारी सरकार ने बिल्कुल इसी तरह कोई बजट एस्टिमेट दिया होगा फॉर 2020, 2021, तो इस बजट एस्टिमेट में कभी-कभी क्या होता है, जैसे इस एक्स्ट्राजीनियस सिचुएशन में ड्यू विद कोविड पेंडेमिक हमारी सरकार या तो ज़्यादा बोरोइंग कर लेती है मोर देन एक्सपेक्टेशंस, या फिर ज़्यादा एक्सपेंडिचर कर देती है, तो इसको रिवाइज किया जाता है। इस वाप-, जो बजट पेश किया जाता है इसको वापस रिवाइज किया जाता है। तो जो रिवाइज बजट होता है ये भी गवर्नमेंट इस टेबल पटल पे रखते हुए बजट को पेश करती है। तो यहाँ पे जो ये रिवाइज्ड एस्टिमेट है ये भी किसके लिए पेश करती है, 2020, 2021 के लिए। तो इसी का रिवाइज्ड वर्जन ये होता है और अगले साल के लिए सरकार ये वाला बजट पेश करती है। और इसी के साथ साथ एक और डॉक्यूमेंट यहाँ पे सरकार पेश करती है और वो है एक्चुअल डाटा का। और ये एक्चुअल डाटा रहता है इससे एक साल पहले का, डेट इज 2019-2020। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये एक्चुअल डाटा, बजट एस्टिमेट और रिवाइज्ड एस्टिमेट के बीच में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। तो चलिए वापस से करते हैं कंटिन्यू। और जैसा मैं बता रहा था आपको कि यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर फाइनेंशियल ईयर 2020-21 था बजट एस्टिमेट, वो था 7.8 लाख करोड़, जो कि रिवाइज करके बता कर दिया गया है 12 लाख करोड़। मतलब हमारी गवर्नमेंट ने पहले एस्टिमेट करा था कि 7.8 लाख करोड़ रुपीस हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट बोरोइंग करेगी, जिसको बढ़ा के 12 लाख करोड़ अब कर दिया गया है। इसी के साथ इस फिस्कल सिचुएशन से निपटने के लिए हमारी सरकार ने यहाँ पे कुछ और भी मेजर्स लिए हैं इसको रिस्पॉन्स देने के लिए, जिसमें हमको ये देखना पड़ेगा कि पहले के दो क्वार्टर में इस फाइनेंशियल ईयर 2020-2021 में मिनिस्टर्स को बेसिकली तीन कैटेगरीज में क्लासिफाई किया गया था, कैटेगरी ए, कैटेगरी बी और कैटेगरी सी। कैटेगरी ए में जो मिनिस्टर्स आएँगे उनको रिलीफ और वेलफेयर करने के लिए बोला गया था पब्लिक के, हालाँकि तीनों कैटेगरीज में बोला गया था, मगर कैटेगरी 1 में जो मिनिस्टर्स लाए करेंगे उन पे किसी भी तरीके की एक्सपेंडिचर की रेस्ट्रिक्शंस नहीं थी, मतलब कि वो लोगों के वेलफेयर में जितना इन्वेस्टमेंट चाहे वो कर सकते हैं। एंड इनफैक्ट इनके जो एलोकेशंस थे वो लगातार हमारी सरकार ने बढ़ाए। फिर अदर मिनिस्टर्स की बात करते हैं which were not directly involve in the pandemic, उनको कैटेगरी बी में रखा गया। उनको स्पेंड करने की आज़ादी थी 20% ऑफ their budget पर क्वार्टर, मतलब हर 3 महीने में वो अपने बजट के 20% का एक्सपेंडिचर कर सकते थे। और वो मिनिस्टर्स जिनको इस पेंडेमिक सिचुएशन में सबसे लो प्रायोरिटी दी गई वो है कैटेगरी सी के मिनिस्टर। इनको अलाउ किया गया to spend 15% of their budget in the first 2 quarters.
इसी के साथ साथ जो कैटेगरी बी और कैटेगरी सी के मिनिस्टर्स थे, अगर इनमें से कोई मान लो ये चाहता था कि कैपिटल एक्सपेंडिचर करना है मुझे, अच्छा कैपिटल एक्सपेंडिचर फिर से वो हम जानते हैं, अगर ये एक्सपेंडिचर हो रहा है इसका मतलब हमारी कंट्री में असेट क्रिएट हो रहा है जो कि हमारी Government चाहती है, तो इस पे जो ये सीलिंग लगाई हुई थी ये सीलिंग फिर हट जाती, बियॉन्ड इस सीलिंग के भी खर्च कर सकते थे। तो इस तरीके से इस कैटेगराइजेशन के थ्रू हमारी Government को ये इंश्योर हुआ कि ये जो फंड्स यूज होंगे ये इसेंशियल एक्टिविटीज के लिए होंगे। तो despite a sharp contraction in revenue receipts and scarce resources were conserved for reprioritization, हमने रिसोर्सेज को प्रायोरिटाइजेशन पे यहाँ पे रखा। और इसी के साथ क्योंकि अब मैंने आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर के बारे में बताया जिससे असेट क्रिएट होते हैं, तो इसका जो इंपॉर्टेंस है वो ये है कि ये एक मल्टीप्लायर इफेक्ट क्रिएट करता है। अब मल्टीप्लायर इफेक्ट क्या होता है? मल्टीप्लायर इफेक्ट का मतलब होता है कि किसी एक चीज़ के चलने पे उसके साथ बहुत सारी चीज़ें शुरू हो जाना। जैसे जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में मनी का क्रिए-, मनी को बढ़ाते हैं या इन्वेस्टमेंट बढ़ाते हैं तो उसमें क्या होता है, बहुत सारी जॉब्स क्रिएट होती हैं, और जैसे ही जॉब्स क्रिएट होना शुरू होती हैं लोगों की डिस्पोजेबल इनकम या मैं बोलूँ वेजेस बढ़ने लग जाती हैं, इससे डिमांड बढ़ने लग जाती है, और अदर जितने भी पैरामीटर्स हैं जैसे सीमेंट हो गया, स्टील हो गया, इनकी कंपनीज भी ग्रो करने लग जाती हैं। ये होता है मल्टीप्लायर इफेक्ट, राइट। तो बिल्कुल उसी तरह कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ा के हमारी Government यही करना चाह रही है। इसके लिए आपको यहाँ पे फिगर और ग्राफ के थ्रू ये भी समझाया गया है कि किस तरीके से हमारी Government ने 24% हायर कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है जो हमने इसके पिछले साल किया था। यहाँ पे आप देख भी सकते हो, ये ग्रीन में आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर दिखाया हुआ है, जहां से 129% से बढ़ के 249% हमारी Government ने कैपिटल एक्सपेंडिचर कर दिया। और वहीं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को अगर आप देखोगे तो ये भी हमारी सरकार ने बढ़ाया है, but not as like what we have done with the capital expenditure. इसके बाद में अगर हम दोस्तों बात करने की कोशिश करेंगे तो हमें यहाँ पे जो 2020 2021 के यहाँ पे प्रोविजनल आउटकम्स हैं, इसको समझने के लिए बेसिकली इस बजट पार्ट को हमें कुछ टर्म्स एंड टर्मिनोलॉजी समझना पड़ेंगी। जैसे रेवेन्यू रिसीप्ट, जितनी भी चीज़ें आपको दिख रही हैं, gross tax revenue, tax revenue, net to centre, non tax revenue, इनको समझने के लिए हमें बजट का पार्ट समझना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको फिर से एक स्टैटिक पार्ट पे लेके चलता हूँ और फिर से आपको इस फिगर पे लेके आऊँगा। तो दोस्तों as we all know that budget comes from article 112, that is annual financial statement. अब हमारे बजट के दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट डील करता है रेवेन्यू, दूसरा कैपिटल। या मैं यूं कह दूं कि हमारे बजट में दो तरीके के अकाउंट होते हैं, पहला पार्ट होता है इसका रेवेन्यू अकाउंट, दूसरा पार्ट होता है कैपिटल अकाउंट। अब इन दोनों ही पार्ट में पैसा आता भी है और पैसा जाता भी है, मतलब कि रेवेन्यू पार्ट से रिसीप्ट आएंगी और रेवेन्यू पार्ट से ही खर्चा होगा, डेट इज एक्सपेंडिचर। एंड बिल्कुल उसी तरह कैपिटल पार्ट में भी कुछ रिसीप्ट्स आएंगी और कैपिटल पार्ट से ही कुछ खर्चा होगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं रेवेन्यू पार्ट पे। रेवेन्यू पार्ट में जैसा कि आपको दिख रहा है हमारे यहाँ रिसीप्ट्स आती हैं। रेवेन्यू रिसीप्ट दो तरीके से आती हैं, कुछ टैक्स कुछ नॉन टैक्स। टैक्स मतलब कि आप सब समझ सकते हो, this includes all money earn by the government via different taxes. और ये कौन से टैक्सेस होते हैं ये भी हम सब जानते हैं, या तो डायरेक्ट टैक्स होंगे या इनडायरेक्ट टैक्स होंगे। जैसे डायरेक्ट टैक्स में आप समझ सकते हो income tax, corporate tax, dividend distribution tax etcetera. वहीं इनडायरेक्ट टैक्स में आप समझ सकते हो goods and service tax, excise duty on petrol and alcohol, custom duty etcetera. फिर कुछ होती हैं non tax receipts. Non tax receipts क्या होती हैं? ये वो पैसा होता है जो अदर देन टैक्स रिसीप्ट्स में, मतलब कि जो सरकार बिना टैक्स लगाए पैसा वसूल लेती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे जो भी प्रॉफिट मेक करती है हमारी गवर्नमेंट या डिविडेंड्स जो हमारी गवर्नमेंट को मिलते हैं, कैसे मिलते हैं? फ्रॉम पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। फिर बहुत सारे गुड्स एंड सर्विसेज की सेल के थ्रू जो पैसा आता है वो नॉन टैक्स रिसीप्ट्स में आएगा। इसी के साथ साथ आपको पता होना चाहिए फिस्कल सर्विसेज जो हमारी गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, इस फिस्कल सर्विसेज में जैसे currency printing, stamp printing, coinage, medals minting, इन सब के थ्रू जो पैसा आता है वो फिस्कल सर्विसेज या मैं कह दूं नॉन टैक्स रिसीप्ट्स के थ्रू आता है। फिर जो हमारी सरकार इंटरेस्ट रिसीव करती है, राइट, वो पैसा भी नॉन टैक्स रिसीप्ट्स में आता है। और फिर कुछ पैसा ग्रांट्स में आता है हमको विच गवर्नमेंट रिसीव्स, और ये ज़्यादातर एक्सटर्नल होती है, ज़्यादातर नहीं, in fact always it is always external in the case of central government. और अगर हम स्टेट की बात करें तो ये हमेशा इंटरनल होगी, ये भी आप ध्यान रख सकते हो। और जो ये इंटरेस्ट रिसीव्ड मैंने आपको बताया था, इसमें आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। ये अगर हमारी गवर्नमेंट ने इंटरनल हमारे देश में ही किसी को लोन दिया है गवर्नमेंट को, तो उससे जो इंटरेस्ट आएगा वो भी इसमें आता है। साथ ही बाहर अगर एक्सटर्नल किसी को लोन दिया है तो वो इंटरेस्ट भी इसी में आता है। ये सारी चीज़ें रेवेन्यू अकाउंट का पार्ट होती हैं और रेवेन्यू रिसीप्ट्स में इन दो तरीके से टैक्स रिसीप्ट्स और नॉन टैक्स रिसीप्ट्स के थ्रू पैसा आता है। अब हम लोग बात करते हैं कि रेवेन्यू वाले पार्ट में ही खर्चा कहां पे होता है, डेट इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की बात हम लोग करेंगे।
और जब हम लोग इस रेवेन्यू वाले पार्ट को ख़त्म कर रहे होंगे तो यहाँ पे आप सब एक बात बहुत अच्छे से समझ जाओगे कि ये जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है ना दोस्तों, यहाँ पे किसी भी तरीके का असेट आपको क्रिएट होता हुआ नहीं दिखेगा। मतलब ये ऐसी जगह पैसा लग रहा है जहाँ पे कोई भी असेट क्रिएट नहीं हो रहा है और पैसा एक बार लगाया तो सब खत्म हो जाएगा। इसी कारण से हम कोशिश करते हैं कि इस रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को कम से कम करें। देखिए मैं आपको बताता हूँ किस तरह। सबसे पहले क्योंकि अभी हमने इंटरेस्ट रिसीव्ड में देखा था, रिसीव्ड्स में, तो इंटरेस्ट पेमेंट की बात कर लेते हैं यहाँ, ठीक है। अब हमारी सरकारें लोन भी लेके रखती है, राइट। कौन से लोन? अब यहाँ पे भी दोनों लोन, एक्सटर्नल लोन भी हो सकता है, इंटरनल लोन भी हो सकता है। इस लोन में जो पैसा देना होता है वो इस एक्सपेंडिचर से जाता है, डेट इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से। फिर यहाँ पे आपको पता होगा कि हमारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को जो सैलरी बढ़ जाती है वो भी इस रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से जाती है। इसी के बाद जो सब्सिडीज हमारी सरकार देती है, जैसे मान लो मिड डे मील स्कीम चला रही है, फिर हमारे यहाँ जो स्कीम सेंट्रल सेक्टर चलती हैं, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स, इन सब में डिफेंस सर्विसेज में जितना भी खर्चा होता है वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का पार्ट बन जाता है। और क्योंकि यहाँ पे कोई असेट क्रिएट नहीं होता तो हमारी सरकार ये चाहती है कि कम से कम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को किया जाए। चलिए अब हम लोग बात करेंगे कैपिटल अकाउंट पे। कैपिटल पार्ट की बात करें तो यहाँ पे भी रिसिप्ट होंगी और एक्सपेंडिचर होगा। अब कैपिटल पार्ट में जो रिसीप्ट्स आती हैं, मतलब कि जो कैपिटल पार्ट में पैसा आएगा वो दो तरीके से आता है। एक आता है जिससे कर्ज डेवलप हो सरकार पे, मतलब कि आगे जाके रीपे करना होगा, और दूसरा तरीका है नॉन डेट, जिससे पैसा आ तो जाएगा मगर कोई भी कर्ज डेवलप नहीं होगा हमारी सरकार पे। तो सबसे पहले देखते हैं डेट क्रिएटिंग। यहाँ पे जितने भी हमारी गवर्नमेंट इंटरनल सॉवरिन लोन लेगी हमारे ही देश में, वो आता है, प्लस एक्सटर्नल सॉवरिन लोन्स, मतलब कि बाहर से लोन ले लेना, तो इससे आप समझ पा रहे हो डेट क्रिएट हो रहा है। मगर नॉन डेट क्रिएटिंग वो फंड होता है, जैसे मान लीजिए कि हमारी सरकार ने कोई लोन दिया हुआ था और उसका प्रिंसिपल अमाउंट वापस आ जाए, तो ये जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसको क्या कहा जाएगा, लोन रिकवर्ड। ये जो लोन रिकवर्ड है ये कैपिटल रिसीप्ट के नॉन डेट क्रिएटिंग पार्ट में आता है। इसी के साथ साथ हमारी गवर्नमेंट बहुत बार आपने सुना होगा डिसइन्वेस्टमेंट करती है, राइट। जैसे अभी आपने बहुत ही हाल फिलहाल में बीपीसीएल के बारे में सुना होगा। बीपीसीएल एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है जिसको हमारी सरकार बेचना चाह रही है, या मैं बोलूं गवर्नमेंट ओनरशिप को बेचना चाह रही है। तो इस डिसइन्वेस्टमेंट के थ्रू जो पैसा आता है वो भी नॉन डेट क्रिएटिंग होता है, इससे कोई कर्ज हमारी सरकार पे नहीं होता, तो ये भी कैपिटल रिसीप्ट के नॉन डेट क्रिएटिंग पार्ट में आता है। फिर अगर हम और भी रिसीप्ट्स की बात करें तो यहाँ पे बहुत सी लॉन्ग टर्म कैपिटल एक्रुअल्स होते हैं गवर्नमेंट, जैसे provident fund, postal deposit etcetera. अगर हम कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें तो कैपिटल एक्सपेंडिचर में जैसे जो हमारी सरकार लोन दे देती है वो इसमें आता है, right, loan disbursal by the government, किसको? States को दे सकती है, यूनियन टेरिटरी को दे सकती है, पीएसयूज को दे सकती है, राइट, किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को दे सकती है, या, यहाँ तक कि बाहर भी हो सकता है कि हम किसी फॉरेन कंट्री को लोन दे दें, राइट। तो यहाँ पे किसी को भी अगर हम देंगे, जैसे आईएमएफ को दे सकते हैं, वर्ल्ड बैंक को, तो ये क्या कहलाएगा? Loans given. फिर कैपिटल क्रिएटेड, यहाँ पे जो भी प्लान्ड एक्सपेंडिचर होगा, राइट, जैसे कोई भी असेट डेवलप कर देना, या फिर जैसे अगर लोन का रीपेमेंट कर दिया हमने, मान लो जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसको वापस पे कर दिया, क्योंकि आपको पता होगा जो इंटरेस्ट हम लोग पे कर रहे हैं वो तो हमने कहाँ पे देखा था, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वाले पार्ट में। तो लोन का अगर हमने रीपेमेंट कर दिया तो ये भी क्या कहलाएगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो अब दोस्तों ये तो हम सब जानते हैं कि हमारी सरकार आमदनी अठन्नी और खर्चे रुपए वाले काम पे या मॉड्यूल पे चलती है, क्योंकि हमारे यहाँ पे रिसीप्ट्स इतनी ज़्यादा नहीं हो पाती और एक्सपेंडिचर हम ज़्यादा कर देते हैं, तो इसी कारण से हमारे यहाँ पे बहुत तरीके के डेफिसिट्स हमको देखने को मिलते हैं, जिसमें हम लोग आगे जब स्लाइड्स पढ़ेंगे तो मैं आपको fiscal डेफिसिट के बारे में बताऊंगा। तो ये fiscal डेफिसिट होता क्या है अभी आप ये समझ लीजिए। fiscal डेफिसिट का फॉर्मूला होता है टोटल एक्सपेंडिचर, मतलब टोटल हम जितना खर्चा कर रहे हैं माइनस टोटल रिसीप्ट्स। हाँ, इस टोटल रिसीप्ट्स में हम उस पैसे को हटा देते हैं जो हमने बोरोइंग की है, तो यहाँ पे एक्सक्लूडिंग बोरोइंग, तो यहाँ पे total expenditure minus total receipts, इस रिसीप्ट्स में से जो पैसा हमने बोरो किया है उसको हटा दिया जाता है, तो ये बन जाता है fiscal डेफिसिट। और क्योंकि जो पैसा बोरो किया है वही तो डेफिसिट है, इसी कारण से इस fiscal डेफिसिट को गवर्नमेंट बोरोइंग भी बोला जाता है। इसके बाद दूसरा हमारा डेफिसिट होता है रेवेन्यू डेफिसिट। ये रेवेन्यू डेफिसिट होता है जो हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है माइनस रेवेन्यू रिसिप्ट, इस तरीके से। फिर एक डेफिसिट होता है हमारा प्राइमरी डेफिसिट। ये प्राइमरी डेफिसिट निकाला जाता है फ्रॉम fiscal डेफिसिट माइनस जो हमने पहले बोरोइंग की थी उसका जो हमें इंटरेस्ट पेमेंट भरना पड़ता है उसको हम लोग इससे माइनस करते हैं। देखो बहुत ही अमेजिंग कॉन्सेप्ट है ये। मान लेते हैं दोस्तों कि आज बीजेपी की सरकार है और इसके पहले कांग्रेस की सरकार थी। एग्जाम्पल के तौर पे मैं इसको पॉलिटिकल नहीं बना रहा हूँ, जस्ट एग्जाम्पल के तौर पे। अब मान लेते हैं कांग्रेस ने बहुत ज़्यादा लोन ले लिया, तो बीजेपी को तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, मगर इनकी गलती तो है नहीं क्योंकि लोन तो पहले वाली सरकार ले गई। तो ये क्या बोलते हैं, ये ऐसा बोल सकते हैं कि आप हमारे fiscal डेफिसिट को मत देखो। क्यों? क्योंकि ऐसा बोलेंगे कि ये जो fiscal डेफिसिट है ना, इस fiscal डेफिसिट का एक बहुत बड़ा कारण है इंटरेस्ट पेमेंट जो हमारी पहले की सरकार लेके जा चुकी है। तो आप इस fiscal डेफिसिट में से उस इंटरेस्ट पेमेंट को हटाओ जो हम भर रहे हैं, क्योंकि कर्ज लेके चली गई थी हमारे पहले वाली सरकार। तो जो फाइनली डेफिसिट आएगा दैट इज प्राइमरी डेफिसिट, वो हम पे आप ब्लेम कर सकते हो। तो ये होता है प्राइमरी डेफिसिट। इसी के अलावा एक होता है इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। हाँ, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। अब इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है दोस्तों? बेसिकली रेवेन्यू डेफिसिट माइनस वो पैसा जो कैपिटल असेट क्रिएट करने के लिए खर्च कर दिया गया, कर दिया गया हो। तो यहां पे मैं लिख देता हूं कैपिटल असेट्स। अब ये क्या है बेसिकली दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया रेवेन्यू डेफिसिट जो होता है वो हम जानते हैं कि पूरा पैसा बर्बाद हो जाता है, कोई भी असेट क्रिएट नहीं होता। मगर अगर यही रेवेन्यू डेफिसिट का पैसा कैपिटल क्रिएशन में खर्च हो जाए तो ये तो बहुत अच्छी बात है और यही हम चाहते हैं। इसी कारण से हम चाहते हैं कि जो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट है वो हमेशा जीरो आए, मतलब जितना भी रेवेन्यू डेफिसिट हो रहा है वो पूरा पैसा कहाँ खर्च हो जाए, कैपिटल असेट को क्रिएट करने में। तो इस कारण से इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट को भी मेजर किया जाता है। तो ये कुछ बात हो गई बजट के पार्ट की और ये कुछ बात हो गई हमारे डेफिसिट्स के बात की। चलते हैं वापस से हमारे उसी फिगर पे और देखते हैं कि हमने उससे क्या सीखा। तो दोस्तों हमने अभी तक जितने भी इसमें रेवेन्यू रिसीप्ट के बारे में, कैपिटल रिसीप्ट, expenditure पार्ट, ये जितनी भी चीज़ें पढ़ी ये सारी आपको यहाँ पे मेंशन्ड है। इसी कारण से हमने यहाँ पे इसको पढ़ी है और आने वाले फ्यूचर लेक्चर्स में इन सारी चीज़ों के कुछ ट्रेंड्स हम लोग डिस्कस कर, करेंगे। इस कारण से मैंने आपको ये जो बेसिक पार्ट था ये आप सबके लिए क्लियर करने की। तो दोस्तों अभी तक हमने जो पढ़ा वो ये सारी टर्मिनोलॉजीज थी जो हमने रेवेन्यू अकाउंट, कैपिटल अकाउंट पढ़ा, और आने वाले फ्यूचर लेक्चर्स में आप मेरे साथ इनका ट्रेंड पढ़ोगे। तो इसी कारण से हमने बेसिक कॉन्सेप्ट्स अपने पहले ही क्लियर कर लिए। तो चलिए मूव ऑन करते हैं। फिर अगले ट्रेंड की बात करें तो ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू, मतलब कि tax revenue, non tax revenue, ये जो पहले एट मंथ में रहा इट वाज 10.26 लाख करोड़ रुपीस, जो कि सिर्फ 42% था हमारे बजट एस्टिमेट का। और अब आप समझ गए होंगे, मतलब हमारी गवर्नमेंट ने जितना प्रपोज किया उसका सिर्फ 42%, मतलब 50% से भी कम आया, राइट।
और इस 10.26 लाख करोड़ की मैं बात करूं एब्सोल्यूट नंबर्स में एक साल पहले के कंपेयर करके, तो ये 12.6% कम था प्रीवियस ईयर से, ठीक है। अब ये जो डिक्लाइन आया ये क्यों आया? Due to negative growth in all direct taxes and also major indirect taxes except excise duties. मगर आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है उसमें कितना शॉर्टफॉल आया, because it contributed to 92% of the shortfall in gross tax revenue. मतलब कि जो ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू हमको इतना कम देखने को मिल रहा है, इसका मेजर कारण है डायरेक्ट टैक्स। और ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये बहुत कम बार ऐसा होता है कि हमारे यहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्सेस ज़्यादा हो जाए बदले में डायरेक्ट टैक्सेस के, तो इस बार ऐसा हुआ है, हमारे यहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्सेस ज़्यादा हो गए बजाय कि डायरेक्ट टैक्सेस से। ये आपको एक ट्रेंड पता होना चाहिए। इसी के साथ यहाँ पे अगली चीज़ अगर हम बात करने की कोशिश करें तो यहाँ पे कॉरपोरेशन टैक्स और पर्सनल इनकम टैक्स, ये दो तरीके के टैक्स बहुत इंपॉर्टेंट है because it stood at 27% of budget estimate and 36.8% of budget estimate, मतलब कॉर्पोरेशन और पर्सनल इनकम। इसको मैं आपको ग्राफ के थ्रू भी समझाऊंगा, इसको अभी यहाँ पे स्किप करना चाहते हो तो कर भी सकते हो। उसके बाद अगर बात करें इनडायरेक्ट टैक्सेस के बारे में, तो यहाँ पे जो इनडायरेक्ट टैक्सेस कम हुए हैं ये मेजरली कम हुए हैं because of the shortfall in custom and GST collection for the centre. और इस शॉर्टफॉल को पूरा करने के लिए जो रेवेन्यू कलेक्शन किया गया वो किया गया फिर एक्साइज ड्यूटीज से, राइट, जो कि 48% बढ़ी है इन 8 महीनों में जिनमें ये कम हुए। इसी के साथ साथ हमको यहाँ पे ये भी देखना पड़ेगा कि बजट 2020-21 जो था उसने किस तरीके से 2.1 लाख करोड़ का अपने सामने एक एम रखा था कि डिसइन्वेस्टमेंट से हम इतना पैसा ले लेंगे। और ये तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि डिसइन्वेस्टमेंट से पैसा कैसे आता है, नॉन डेट कैपिटल रिसीप्ट्स में आता है, ये तो हम पढ़ चुके हैं। अब डिसइन्वेस्टमेंट से ये जो पैसा ले रहे थे वो किस तरीके से ले रहे थे, 90,000 करोड़ रुपीस इन्होंने प्रपोज किए थे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से। उसके बाद में गवर्नमेंट चाहती थी 15,220 करोड़ रुपीस रेज करना through Mazagon Dock Ship Builders Limited, जिसके अभी बहुत हाल फिलहाल में आपने आईपीओ देखे होंगे, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग बोली जाती है इसको, मगर जुटा कितने पाई, सिर्फ 443 करोड़। इसी के बाद में 10,169 ये लोग चाहते थे ऑफर फॉर सेल से in HAL Hindustan Aeronautics Limited. Offer for sale क्या होता है, बेसिकली एक सिंपलर मेथड होती है जहां पे जो पब्लिक कंपनीज के प्रमोटर्स होते हैं वो अपने शेयर्स बेच देते हैं और अपनी होल्डिंग को कम कर लेते हैं in a transparent manner through the bidding platform for the exchange, ठीक है।
फिर यहाँ पे एक बाय बैक का कॉन्सेप्ट आता है दोस्तों, बाय बैक ऑफ शेयर्स का कॉन्सेप्ट। बेसिकली ये कॉन्सेप्ट क्या बताता है आपको कि कंपनीज कभी-कभी आपने देखा होगा कि खुद के ही शेयर्स जो होते हैं उनको खरीद लेती है। तो ये बाय बैक ऑफ शेयर इसलिए किया जाता है when companies don't five find avenues for the investment. तो यहाँ पे अपने इक्विटी होल्डर्स को जो उनके पास शेयर्स हैं उनके भाव बढ़ाने के लिए शेयर्स के भाव बढ़वा देती हैं खुद के शेयर्स को खरीद के, बाय बैक ऑफ शेयर्स। तो यहाँ पे इस कारण से ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए था, ये न्यूज़ में भी था, बाय बैक ऑफ शेयर। तो ये तो दोस्तों बात हो गई रेवेन्यू कलेक्शन की। अब अगर हम एक्सपेंडिचर पार्ट पे बात करें तो यहाँ पे हमको ये देखना पड़ेगा कि नवंबर 2020 तक 62.7% ऑफ बजट एस्टिमेट का हम खर्च कर चुके थे कंपेयर टू 65.3% इन April टू नवंबर 2019। इसमें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो था वो 3.7% बढ़ गया था। और इसी पार्ट पे हमने जो सब्सिडीज पढ़ा था, हमने देखा था ना जो सब्सिडीज देती है वो किसमें आती है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वाले पार्ट में। तो यहाँ पे अगर हम सब्सिडीज की बात करें तो यहाँ पे सब्सिडीज में हमको 14% की नेगेटिव ग्रोथ रजिस्टर हुई in the first 8 months of financial year 2020-21। इसको अगर एग्जांपल के तौर पे हम देखना चाहें तो यहाँ पे और अच्छे दिखेगा। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सपेंडिचर ऑन मेजर सब्सिडीज, जिसमें आपको food subsidy, nutrient based fertiliser subsidy, urea subsidy और पेट्रोलियम सब्सिडी के बारे में दिखेगा। अगर आप इसको ध्यान से कंपेयर करो April से नवंबर, तो यहाँ पे आपको दिखेगा, देखो 2018 में 6.3, 2019 में 7.3 और 2020 में माइनस में चली गई है। ठीक है, तो ये क्या दिखा रहा है, ये रेट दिखा रहा है, रेट ऑफ ग्रोथ। ठीक है, इसके बढ़ने का दर। क्लियर हो रही है बात? तो यहाँ पे ये जितनी भी चीजें आप देख पा रहे हो ये आपको सब में कमी होती हुई दिखेगी। देखो दिख रहा है आपको सब नेगेटिव जाता हुआ आखिरी में। तो इस तरीके से हमको यहाँ पे ये समझना था। फिर इसी तर्ज पे अगर हम कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें दोस्तों, तो roads, defence, water supply, urban development, इन सब पे बेसिकली अगर मैं बोलूँ इन समअप करके असेट क्रिएशन पे, तो इसमें 25,000 crore rupees for financial year 2020-21 और बढ़ाए गए इन एडिशन टू 4.12 लाख करोड़ जो कैपिटल एक्सपेंडिचर एस्टिमेटेड था for budget of this year. इसके बाद के जितने भी पॉइंट्स हैं वो हम फ्यूचर में देखेंगे अपनी स्लाइड्स में, क्योंकि यहाँ पे हम लोग कितना बढ़ा हमारा रेवेन्यू एक पार्ट पे और कैपिटल पार्ट पे अभी हमने ये देखा। इसको हम लोग यहीं पे अभी समअप करते हैं और बात करते हैं कि हमारे जो पॉलिसी मेजर्स थे उसको आईएमएफ किस तरीके से देखता है। तो देखो, हम ये तो जानते हैं कि fiscal policy रिस्पॉन्स हर देश ने अक्रॉस द ग्लोब अपने हिसाब से लिए हैं। तो यहाँ पे आपके सामने एक पॉइंट आता है अबव द लाइन, ये आपसे prelims में पूछा जा सकता है, राइट।
क्योंकि अलग-अलग कंट्रीज ने अलग-अलग फिस्कल मेजर्स लिए थे बहुत डाइवर्स फॉर्म में। कुछ अबव द लाइन मेजर्स थे, कुछ बिलो द लाइन मेजर्स थे और कुछ कंटिंजेंट लाइबिलिटीज थी। डिस्कस करते हैं क्या था। तो अबव द लाइन की अगर बात करें तो it measures and include those for which full cost is reflected in the fiscal deficit, government debt and increased borrowing needs in the short term. Basically यहाँ पे जो भी एडिशनल स्पेंडिंग गवर्नमेंट के द्वारा की जा रही थी हेल्थ सर्विसेज में, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स जो दिए जा रहे थे, capital grants, targeted transfer, tax measure जैसे टैक्स कट कर देना, कुछ अदर रिलीफ दे देना, इन सबको स्टैंडर्ड बजट चैनल के थ्रू लोगों तक प्रोवाइड किया गया था। तो जो इन मेथड के थ्रू सरकार ने पैसा दिया था वो अबव द लाइन इसलिए बोला गया क्योंकि ये गवर्नमेंट के डेट में, गवर्नमेंट के कर्जे में, गवर्नमेंट के फिस्कल डेफिसिट में रिफ्लेक्ट होता है। इसको क्या बोला? अबव द लाइन। फिर था below the line. Below the line measures वो मेजर्स हैं which involve the creation of assets, जहां पे असेट्स का क्रिएशन होता है, जैसे लोन्स दे देना, लोन असेट है सरकार का, लाइक इक्विटी इंजेक्शंस, जैसे किसी कंपनी में मान लो पैसा डाल दिया और इक्विटी ले ली गवर्नमेंट ने, ये उनका असेट है, या किसी असेट को ही परचेस कर लेना, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है below the line. Below the line क्यों? क्योंकि इस चीज से सरकार पे हो सकता है कि कोई भी उन पे फिस्कल डेफिसिट पे अपफ्रंट अफेक्ट ना पड़े, मगर ये बाद में थोड़ी सी फ्यूचर में अगर जाके देखें तो ये सरकार के लिए डेट या कर्ज क्रिएट कर सकता है और मार्केट में लिक्विडिटी को कम कर सकता है। तो अगर इस अबव द लाइन मेजर और अदर लिक्विडिटी सपोर्ट मेजर जो हमारी सरकार ने अनाउंस किए, आईएमएफ के हिसाब से अगर हम बात करें तो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पे majorly above the line measures implement किए थे। तो अगर क्वेश्चन आता है कि हमारी गवर्नमेंट ने कौन से मेजर्स किए, अबव द लाइन या बिलो द लाइन, तो अबव द लाइन आंसर होगा। कितने किए? 2.2% ऑफ जीडीपी। हाँ, कुछ अदर लिक्विडिटी सपोर्ट मेजर्स भी हमारी गवर्नमेंट लेके आई थी which is nearly about 5.3% of GDP. मगर ये यहाँ पे हमको देखना पड़ेगा कि ये कैसे आए थे। तो जैसे हमने अभी पिछले लेक्चर्स में बात करी थी, जैसे हमने ओपन मार्केट ऑपरेशंस के बारे में बात करी थी, राइट, तो ये सारे मेथड्स थे जिसके थ्रू लिक्विडिटी सपोर्ट मेजर्स दिए गए थे। इसी के साथ हमने जो म्यूचुअल फंड्स की, कमर्शियल पेपर्स की बात करी थी, ये ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम देख चुके हैं। नाउ इसी के साथ साथ 1.7% ऑफ जीडीपी के बराबर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ और भी फिस्कल मेजर्स लिए थे, मगर इस सब के बाद भी इंडिया के जो मेजर्स थे वो डेवलप्ड कंट्रीज से बहुत कम थे, और इसी कारण से हम लोग क्रिटिसाइज भी कर रहे थे गवर्नमेंट को डेवलप्ड कंट्रीज को देख के कि देखो वो लोग तो डायरेक्ट कैश ट्रांसफर कर रहे हैं अपने लोगों के लिए, हम लोगों ने तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं किया। मगर ये एक बहुत अच्छी बात भी है क्योंकि इंडिया को अब ऐसा माना जा रहा है कि हमारे पास एक ग्रेटर एल्बो बचा हुआ है, एक रूम बचा हुआ है जिसको हम अपने फिस्कल रिसोर्सेज को फ्यूचर में और अच्छी तरीके से डिप्लॉय कर सकते हैं।
और ये तो हम जानते ही हैं कि Government of India और आरबीआई ने दोनों ने मिलकर कितना स्टिमुलस हमको रिलीज किया था। It is worth of nearly about 30 lakh crore, that is 29.87 lakh crore, जो कि 15% होता है हमारी नेशनल जीडीपी का। इन पूरे स्टिमुलस में से 9% ऑफ जीडीपी के बराबर Government ने Atma Nirbhar Bharat पैकेज के थ्रू हमको दिया था। अब आप में से कई लोग ये भी जानना चाहते होंगे कि ये जो Atma Nirbhar Bharat पैकेज था वो किस फेज्ड मैनर में हमने लॉन्च किया था। तो यहाँ पे आप उस सारे स्टिमुलस मेजर्स को आसानी से देख सकते हो। जैसे यहाँ पे आप मार्च, मई, जून, ठीक है, अक्टूबर, नवंबर, इन सब के थ्रू मेरे बिना बताए भी, जैसे कि how much revenue was foregone, it is of 4%, health पे 8%, जो हमने अभी अपने ग्लोबली जो सबसे बड़ी हमने गरीब लोगों के लिए फूड और लाइवलीहुड की ड्राइव चलाई थी 88%, and it whole solely contributes around one lakh ninety two thousand eight hundred crore rupees, ठीक है, मार्च में। उसके बाद मई जून में अगर आप देखोगे तो एग्रीकल्चर क्रेडिट, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए क्रेडिट, राइट, डिमांड बूस्ट करने के लिए 6%, liquidity support to firms 37% fund, और ये सब मिला के करीब करीब 11.5 लाख करोड़ रुपए। उसके बाद में इस तरीके से अगर आप फेज मैनर में खुद से भी देखना चाहते हो तो ये आप आराम से रोक के इसमें पढ़ सकते हो कि हमने टाइमली कैसे कैसे मेजर्स लिए। साथ ही हमारी Government लगातार टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को रिफॉर्म करने की बात कर रही है। आपको यहाँ पे एक mains में क्वेश्चन कन्फ्रंट हो सकता है कि किस तरीके से हमारे टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। तो इसके reform measures you have to put in the points कि कैसे हम इसको मोर ट्रांसपेरेंट मैनर में लाने की कोशिश कर रहे हैं, इसको इफिशिएंट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो हरेसमेंट होता है इनकम टैक्स पेयर्स का उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं, और इन अ पॉजिटिव मैनर हम हमारे टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को tax payer friendly tax administration बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जहां पे हमारे भावी प्रधानमंत्री जी ने ऑनर करने की भी बात की थी जो ऑनेस्ट, अ, हमारे टैक्स पेयर्स होते हैं, तो इस डायरेक्शन में इंट्रोड्यूस किया था ऑनरिंग द ऑनेस्ट प्लेटफॉर्म। ये बेसिकली एक ऐसा ट्रांसपेरेंट टैक्सेशन सिस्टम बनाने की बात की गई थी जिसको लॉन्च किया गया था अगस्त 2020 में, जिसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स थे, अगेन इफिशिएंसी, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी। यहाँ पे कोशिश की गई थी कि जो फिजिकल इंटरफेस होता है between tax payers and tax officers, इसको खत्म किया जाए, मतलब कि एक ऐसे वर्चुअल फेस को लाया जाए, या मैं बोलूं, अ, मतलब जैसे सिर्फ कंप्यूटर्स के थ्रू ऐसे वर्चुअल वे में टैक्स पेयर्स और टैक्स अथॉरिटीज आपस में बात कर पाए, तो इस चीज को इनिशिएट किया गया। इस प्लेटफॉर्म के फीचर्स क्या थे? ऑफ कोर्स जैसा मैंने बताया कंप्यूटर्स, इंटरनेट, तो इसमें टेक्नोलॉजी का यूज करना, ठीक है, artificial intelligence, data analytics. Artificial intelligence से आपको ये पता होना चाहिए we are currently living in the fourth इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन एरा, जिसमें artificial intelligence, internet of things, machine learning जैसी चीज़ें काम कर रही हैं। सेकंड जो इसका की फीचर था प्लेटफॉर्म का वो था टैक्स पेयर्स को रिकॉग्नाइज करना as partners in nation building. फिर अगर हम इस प्लेटफॉर्म के तीन पिलर्स की बात करें तो इसमें सबसे पहला था faceless assessment scheme, right. It was based on the idea कि जो ऑटोमेटेड रैंडम एलोकेशन होते हैं केसेस के, इनकम टैक्स टीम्स को वो एलोकेट हो, मतलब कि यहाँ पे जो हरासमेंट किया जाता है उसको कम करने की और फेस टू फेस कॉन्टैक्ट करने की को एलिमिनेट करने की हम लोग कोशिश कर रहे हैं, और एक अनबायस्ड, एक unbiased single window system assessment के लिए लाने की हमने कोशिश की। बस ये एक पॉइंट यहाँ पे मोर देन सफिशिएंट हो जाएगा। ये पूरा आपको फिगर याद करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। दूसरा था फेसलेस अपील स्कीम। बेसिकली जितनी भी इनकम टैक्स की अपील्स होती हैं उसको एक फेसलेस मैनर में फाइनलाइज किया जाए अंडर द फेसलेस इकोसिस्टम। हाँ, बस यहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस भी दिए गए हैं क्योंकि सारे राइट्स कंज्यूमर्स के पास नहीं दे सकते, जैसे कि कोई fraud case, major tax evasion का केस, मान लो कोई विजय माल्या ऐसा आदमी है, black money act, international tax, इन सब में या इन सब केसेस को इस फेसलेस इकोसिस्टम से बाहर रखा गया। ये जनरल पब्लिक के लिए, हम जैसे लोगों के लिए है। And the third and the most important pillar is the tax payer charter. ये थर्ड पिलर सबसे इंपॉर्टेंट है in honouring the honest platform. Tax payers charter को अगर हम लोग इंट्रोडक्शन इसका पढ़ें तो बेसिकली इसमें ऐसी बहुत सी चीज़ें आपको दिखेंगी जहां पे टैक्स अथॉरिटीज़ की अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर किया गया है कि वो जो एक्शन लेते हैं उनको अकाउंटेबल किया जाए। फेयर एंड इम्पार्शियल सिस्टम यहाँ पे बनाने की कोशिश की गई, एक टाइमली मैनर में डिसीजंस कंडक्ट किए जाएं, फेयर और इम्पार्शियल अपील के प्रोसीजर डिजाइन हो, एक प्रॉपर मैकेनिज्म डिजाइन हो जिससे अगर कोई टैक्स पेयर कंप्लेन करता है तो ही और she should know the exact procedure, exact authority to whom she और ही हैज टू गो। यहाँ पे हर चीज प्राइवेसी को लेके टैक्स पेयर की फॉलो की जाए जिसको ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के अंडर रखा जाएगा। तो एक पूरा चार्टर जिसको आप या फिर कोई भी टैक्स पेयर पढ़ के ये समझ सकता है कि how I should proceed to pay my taxes in a regular manner. तो उसको जितनी भी हरासमेंट होती थी वो सब यहाँ पे खत्म करने की कोशिश की गई। इसके बाद अगर India का एक्सपीरियंस की हम बात करें विद द टैक्स ओम्बड्समैन, तो ये जो इनकम टैक्स का ओम्बड्समैन है हमने यहाँ पे 2003 में क्रिएट करा था। वहीं जो इनडायरेक्ट टैक्स ओम्बड्समैन है वो हमने 2011 में क्रिएट किया था। फिर ये दोनों ही हमने फरवरी 2019 को अबॉलिश कर दिए थे फॉर डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्सेस के ओम्बड्समैन। और अभी जो ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम चल रहा है it consist of grievance cells जो कि हेड करते हैं आयकर सेवा केंद्र, ई निवारण पोर्टल, जो कि सेपरेट और डेडिकेटेड विंडो है for grievance redressal in the income tax business. इसके बाद अगर हम लोग बात करें ग्लोबल एक्सपीरियंस की, तो ये देखा गया है कि जिस भी कंट्री में इंडिपेंडेंट टैक्स ओम्बड्समैन होता है वहाँ पे टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन बहुत बेटर वे में परफॉर्म कर पाता है और सबसे बड़ी बात यहाँ पे higher average tax to GDP ratio देखा जाता है। दोस्तों higher tax to GDP ratio, इसका मतलब ये होता है कि हमारी जीडीपी जितनी बढ़ रही है उसी प्रपोर्शन में माना जाता है कि हमारे टैक्सेस भी या टैक्स कलेक्शन भी बढ़ना चाहिए। इसका मतलब यहाँ पे जितने भी लोग हमारी कंट्री में ग्रो कर रहे हैं वो हमारे देश को भी ग्रो करने में हेल्प कर रहे हैं by filling their tax returns. अगर ऐसा होता है तो ये दोनों साइड के लिए अच्छा होता है। तो higher average tax to GDP ratio बढ़ सकता है अगर हमारा टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन स्मूथली काम करे तो। फिर कुछ और फॉर्डर पॉइंट्स हमको यहाँ पे देखने को मिलते हैं जो कि ट्रेंड शोकेस करता है अगेन गवर्नमेंट फाइनेंसेस का, बोथ सेंटर स्टेट। तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट फाइनेंसेस की अगर मैं बात करूँ तो फिस्कल डेफिसिट 2019-20 के लिए जो कि प्रोविजनल एक्चुअल्स में आता है ये 4.6 परसेंटेज ऑफ जीडीपी देखने को मिला, जो कि 0.8% हायर था, जो कि फिस्कल डेफिसिट में एनवेज किया गया था इन रिवाइज्ड एस्टिमेट में, और 1.2% हायर था then fiscal deficit in its previous year that is 2018-19। वहीं अगर इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट की बात करें तो यहाँ पे करंट रिसीप्ट्स में हमें कमी देखने को मिली ओवर करंट एक्सपेंडिचर, जिस कारण से हमारा जो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट है वो बढ़ गया बाय 1 परसेंटेज ऑफ जीडीपी और पहुँच गया 2.4 परसेंटेज ऑफ जीडीपी पे। फिर दोस्तों अगर medium term fiscal policy statement की बात करें जिसने बजट 2020-21 के लिए फिस्कल डेफिसिट का टारगेट सेट किया था, एज आई अज्यूम कि आपको पता होगा कि हमने F R B M act 2003 में हमारे फिस्कल कंसोलिडेशन की बात की थी, जिसमें हमने टारगेट लिया था कि हम अपने फिस्कल डेफिसिट को विद इन टारगेट लाने की कोशिश करेंगे, जिसके तहत हमने फिनेंशियल ईयर 2020-21 में टारगेट सेट किया था 3.5 परसेंटेज ऑफ जीडीपी का फिस्कल डेफिसिट लाने में। एफआरबीएम एक्ट का फुल फॉर्म होता है fiscal responsibility and budgetary management act 2003। तो यहाँ पे ये चीज़ आपसे पूछी जा सकती है। अगर हम लोग यहाँ पे डेफिसिट्स के ट्रेंड्स की बात करें तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि हमारा जो डेफिसिट था, जैसे अगर मैं फिस्कल डेफिसिट की बात करूं, ये आपको ब्राउन में देखने को मिल रहा है 3.4, उसके बाद ये 4.6, मतलब कि 2019-20 में बढ़ गया था, मगर हमने फिर बजट में बोला था नहीं इसको हम 3.5 पे ले आएँगे, मगर अब तो only the God knows how it will reduce, क्योंकि अब ये 9 परसेंटेज ऑफ जीडीपी तक जा चुका है। ये आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद में 1.4% से 2.4% पे चले जाना, ये क्या है? ये आपका इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट है, और इसको हमने एस्टिमेट किया था 1.8 पे चले जाना, मगर अब आप सब जानते हैं कि जितने भी डेफिसिट्स हैं ये सब बढ़ रहे हैं, ठीक है। ये आपका प्राइमरी डेफिसिट दिया हुआ है।
तो इस तरीके से यहाँ पे जितने भी आपको डाटाज एंड फिगर्स हैं ये आप खुद से पढ़ सकते हो, क्योंकि हम लोगों ने सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे इस रिगार्डिंग पढ़ लिए हैं। फिर दोस्तों कुछ अगर हम ट्रेंड्स देखने की कोशिश करें रिसीप्ट्स में, तो यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा, बिल्कुल मैं आपको बेसिक फैक्चुअल पॉइंट्स बता रहा हूँ। जैसे ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू जो हमने एस्टिमेट किया था इस बजट 2020-21 के लिए, वो था 24.23 लाख करोड़ रुपीस, जिसको कि आप लगभग 10.8% ऑफ जीडीपी मान सकते हो। इसके बाद में जो डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं उसमें मेनली कॉर्पोरेट टैक्स और पर्सनल इनकम टैक्स आता है, ये आप ध्यान रख सकते हो। ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू का 55% पोर्शन ये दोनों टैक्स कवर करते हैं। इसको और बेहतर तरीके से इस इमेज के थ्रू समझा जा सकता है कि जो हमारे टैक्सेस का कंपोजिशन है ग्रॉस टैक्सेस रेवेन्यू का, वो कुछ इस तरीके से है कि डायरेक्ट टैक्सेस 55% कॉन्स्टिट्यूट करते हैं और इनडायरेक्ट 45%। इस डायरेक्ट टैक्सेस के कंपोजिशन में हमारा जो कॉर्पोरेट टैक्स होता है वो नियर अबाउट कितना होता है, 28% का। इसके बाद में taxes on income other than corporation tax वो आपको देखने को मिलेगा 26% का। वहीं अगर इनडायरेक्ट टैक्सेस की बात करें तो of course GST will play a major role here, it is 29%। अगर यूनियन एक्साइज ड्यूटीज की बात करें तो it comes second, that is 11%। और आखिरी में अगर हम कस्टम ड्यूटीज की बात करें तो it is in the end that is 6%। तो इस तरीके से हमारा ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू बनता है, ये आपसे पूछा जा सकता है। इसका अगला ट्रेंड ये है कि जो कॉर्पोरेट और पर्सनल इनकम टैक्स से पैसा हम रिसीप्ट्स के थ्रू लेते हैं ये नीचे गया था, जो इसके प्रीवियस ईयर 2019-20 के प्रोविजनल एक्चुअल्स में हमको देखने को मिला था। तो ये जो इंप्रूवमेंट का एक ट्रेंड चल रहा था ये भी नीचे आया। ये क्यों हुआ? Due to moderation in growth of the economy during 1920, यहाँ से ज़्यादा टैक्स कलेक्ट हमने, ज़्यादा रिसीप्ट्स हमने कलेक्ट कर ली थी और कुछ हमने स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करे थे, जैसे कॉर्पोरेट टैक्स रेट जो कट किया था हमारी निर्मला सीतारमन जी ने, इस कारण से यहाँ पे हमको जो रिसीप्ट देखने को मिली वो ज़्यादा मिली थी, मगर अभी ये डाउनवर्ड ट्रेंड पे वापस जा रहा है। फिर अगर हम नॉन टैक्स रेवेन्यू रिसीप्ट्स की बात करें तो यहाँ पे मेनली जो इंटरेस्ट रिसीप्ट्स आती हैं, जो हम लोन्स देते हैं States को, यूनियन टेरिटरीज को, उसके थ्रू आती हैं। जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के थ्रू हमको प्रॉफिट और डिविडेंड्स रिसीव होते हैं उनके थ्रू आती हैं। और साथ ही साथ जो रिजर्व बैंक ऑफ India हर साल Government ऑफ India को ट्रांसफर करती है उसका सरप्लस रिजर्व, ये सारा रिसीप्ट्स का पार्ट बनते हैं। तो बजट 2020-21 में एम किया गया था 3.85 लाख करोड़ रुपीस का tax, non tax revenue collection का, जो कि 1.7% ऑफ जीडीपी बनाता है।
इसी तर्ज पे अगर नॉन डेट कैपिटल रिसीप्ट्स का हम लोग फिगर देखने की कोशिश करें, जिसमें मेजरली जो लोन्स रिकवर हो जाते हैं, जो डिसइन्वेस्टमेंट रिसीप्ट आती हैं वो आती हैं, जो कर्ज डेवलप नहीं करती हैं, तो नॉन डेट कैपिटल रिसीप्ट का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है इस टोटल पूल में वो भी कम हुआ है फ्रॉम 2018-19, जो उस समय हुआ करता था 6.8% का, जो अब आ गया है 2019-20 में, जो कि प्रोविजनल एक्चुअल्स बता रहा है 3.9% पे, क्योंकि डिसइन्वेस्टमेंट प्रोसीड्स जो है वो कम हो चुकी हैं। तो finally non debt capital receipts को 2.3 लाख करोड़ पे पैक डाउन किया गया, जो कि एक परसेंटेज ऑफ जीडीपी था इन 2020-21 बजट एस्टिमेट में कि हम इतना ही पैसा कलेक्ट कर पाएंगे। और फाइनली हमसे जो टोटल एक्सपेंडिचर है इन बजट 2021 जितना एस्टिमेट था वो पूछा जा सकता है, विच इज 30.42 लाख करोड़, जिसमें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर 26.3 लाख करोड़ रुपीस था और कैपिटल एक्सपेंडिचर सिर्फ 4.12 लाख करोड़ रुपीस था, which work out to be, ऐसा भी आप समझ सकते हो कि ये जो हमने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की बात करी इट इज़ 11.7% ऑफ जीडीपी, और जो अभी हमने कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करी इट इज़ 1.7% ऑफ जीडीपी। तो as a percentage of GDP हम ये देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की ग्रोथ ज़्यादा हो रही है with respect to capital expenditure की ग्रोथ। जैसा कि यहाँ से आप देख भी सकते हो, ये अगर हम 2019-20 की बात करें यहाँ से, तो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है यहाँ से कम डाउन हुआ था और वहीं जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो यहाँ से बढ़ा था। मगर अब जस्ट इसका अपोजिट हो रहा है, हमारी सरकार कैपिटल एक्सपेंडिचर ज़्यादा कर रही है बजाय कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के। अब दोस्तों उसके बाद अगर हम एक्स्ट्रा बजटरी रिसोर्सेज की बात करें जिसको मोबिलाइज किया गया है टू फाइनेंस इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट, तो बेसिकली सबसे पहले तो एक्स्ट्रा बजटरी रिसोर्सेज क्या होते हैं इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं, जिसको ऑफ बजट बोरोइंग भी बोलते हैं। बेसिकली ऑफ बजट इसका मतलब ये है कि ये बजट में या फिर Government के fiscal डेफिसिट में शोकेज नहीं होगी। जो भी पैसा इस टाइप की बोरोइंग से उठाया जाएगा fiscal डेफिसिट में शो नहीं होगा, मतलब कि ये Government पे बर्डन तो रहता है कि ये पैसा वापस देना है, मगर ये शोकेज नहीं होता है बस। तो Government क्या थोड़ा रिलीफ फील कर पाती है, उन पे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं उठ पाएंगे। ये जैसे बोरोइंग कैसे की जाती है, जैसे मान लो कि हमको फॉर एग्जांपल फूड सब्सिडी देनी है, हमारे लोगों को फूड सब्सिडी देनी है, अब Government के पास पैसा है नहीं, तो ये क्या बोल सकती हैं Government ओन्ड एंटिटीज को, है ना, प्राइवेट कंपनीज को नहीं, Government ओन्ड एंटिटीज को, जैसे कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ India हो गई, कि आप मार्केट से पैसा बोरो कर लीजिए और हम इसकी गारंटी देते हैं, ठीक है। तो अगर ये सारे इनकम आइटम्स इंक्लूड हो जाएंगे तो fiscal डेफिसिट में दिखेगा तो नहीं, मगर ये बोरोइंग क्योंकि Government के द्वारा की गई है, Government ओन्ड एंटिटीज के द्वारा की गई है, तो ये फाइनली Government का ही डेट है और इसी कारण से इसको एक्स्ट्रा बजट बोरोइंग बोलते हैं या ऑफ बजट रिसोर्सेज बोलते हैं। अब ये कौन करता है, ये Centre भी करती है और स्टेट भी करती हैं, ठीक है। अब Government ने एक्स्ट्रा बजटरी रिसोर्सेज के थ्रू 1.35 लाख करोड़ रुपीस जुगाड़े थे 2016 से 2020 की अगर हम बात करें, और इसी के थ्रू 49,500 करोड़ रुपीस इन्होंने बोला था कि हम 2020-21 में जुगाड़ेंगे, जो कि 0.22 परसेंटेज ऑफ जीडीपी, मतलब आप देख सकते हो कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि इतना पैसा सरकार पे डेट हो चुका है। फिर ट्रांसफर टू States की अगर बात करें तो यहाँ पे सेंट्रल Government ने क्योंकि 15 फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट मान ली थी, जिसने कि post devolution revenue deficit grant, जो भी रेवेन्यू डेफिसिट होगा जीएसटी को इंप्लीमेंट करने से, वो उसकी बात की थी, grant to local bodies and disaster management grants की बात की थी for the financial year 2020-21। तो ये जो 15 फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन थी ग्रांट्स इन एड की, it amounts to 1.99 lakh crore, जिसको ट्रांसफर करना था States को post devolution revenue deficit grant, और ये सब मिला के जो कि 50% ज़्यादा थी जो कि 14 फाइनेंस कमीशन ने रिकमेंड करी थी। इसी के साथ साथ यहाँ पे कुछ फंड फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल एरिया के लिए भी था, कुछ एम्बिएंट एयर क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए था। इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, मंडल तहसील के लिए भी था, राइट, डिस्ट्रिक्ट जिला panchayat, rural local bodies, cantonment boards के लिए। ये आपसे क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, बहुत ज़्यादा फैक्चुअल तो नहीं पूछेंगे, मगर हाँ ये क्योंकि 50% ज़्यादा रिकमेंडेशन थी बजाय कि 14 फाइनेंस कमीशन के, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। फिर अगर बात करें सेंट्रल Government के टोटल डेट की, तो यहाँ पे जो सेंट्रल Government की टोटल लाइबिलिटीज हैं as an end of March 2020 वो है 97.05 लाख करोड़ रुपीस, ठीक है। अब इसमें से अच्छी बात यह है कि out of this only 88.67% was public debt और रिमेनिंग जो है 10% ये पब्लिक अकाउंट लाइबिलिटीज हैं, which include national small saving fund, state provident fund, reserve fund, deposit and other accounts. इसमें भी जो अच्छी बात है वो ये है कि हमारा जो मेजोरिटी कर्जा है वो विद इन India है, मतलब बाहर से नहीं है। ये मैं आपको आगे भी चल के और अच्छे से समझाऊंगा, मगर अभी सिर्फ इतना समझ लीजिए कि ये बहुत अच्छी चीज़ होती है, क्योंकि बाहर से अगर लोन लिया है तो पैसा तो जैसे मान लो यूएस से लिया डॉलर में पे करना है, मगर हमको यहाँ पे चिंता ही नहीं है। फिर यहाँ पे ट्रेंड देखने को मिलेगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि after adoption of FRBM act 2003 हमारा जो डेट टू जीडीपी रेशियो है वो क्या हुआ, तो यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा कि स्टेडिली यहाँ पे डिक्लाइन देखने को मिला है, as a ratio of GDP decline steadily immediately after the enactment of FRBM act 2003। ये क्वेश्चन की एक पॉइंट आपके सामने बन सकता है। फिर जैसा मैं आपको बता रहा था ना अभी कि हमारा जो भी पब्लिक डेट है वो हमने इंटरनली लिया है, मतलब बाहर से नहीं लिया है, तो यहाँ पे बहुत कम शेयर है एक्सटर्नल डेट का हमारे डेट पोर्टफोलियो में, ये एक अच्छी बात है।
क्यों अच्छी बात है? क्योंकि अब जो फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पे हमको पे करना है वो हम कर सकते हैं, जिस कारण से जो इंटरेस्ट रेट की वोलेटिलिटी, क्योंकि जब करेंसी के रेट्स ऊपर नीचे होते हैं तो यहाँ पे क-, इंटरेस्ट रेट वोलेटिलिटी आती है, तो इससे हम इंसुलेटेड हैं, राइट। इस पे हमारा कोई भी अफेक्ट नहीं है क्योंकि एक्सटर्नल डेट बहुत ही कम है। तो हमें यहाँ पे एक सर्टेनिटी और स्टेबिलिटी देखने को मिलती है हमारे बजट पैटर्न में, क्योंकि हमें इंटरेस्ट पेमेंट जो भरना है वो हमारी करेंसी में पे करना है। इसी के साथ जो हमें पेमेंट पे करना भी है, जो उसकी मैच्योरिटी आएगी, जैसे मान लो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो डेट लिया हुआ है बॉन्ड इशू करके, राइट, इसमें जो लॉन्ग टर्म के बॉन्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। जैसे जो outstanding stock of dated securities government of India की जो है ये 9.7 ईयर्स से बढ़ के 10.7 ईयर्स पे जा रही हैं। लेस देन 5 ईयर्स की जो है उसमें कंसिस्टेंट डिक्लाइन आ रहा है, मतलब जो मैच्योर हो रही है 5 साल के अंदर अंदर, ऐसी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज कम होती जा रही हैं और जिसका मैच्योरिटी पीरियड ज़्यादा है वो बढ़ती जा रही हैं। इसको आप यहाँ पे देख भी सकते हो, maturity profile of outstanding dated central government securities की 0 टू 5 ईयर्स की जो है वो देखो यहाँ पे कम होती हुई दिख रही है, 5 टू 10 ईयर्स की ये भी कम होती हुई दिख रही है, और 10 टू 20 और 20 ईयर्स अबव ये आपको बढ़ती हुई दिख रही है। इसका मतलब हमको जो पैसा देना है वो लॉन्ग टर्म में देना है, तो आराम से कलेक्ट करके दे देंगे। फिर अगर स्टेट फाइनेंसेस की बात करें तो यहाँ पे अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि ग्रॉस फिस्कल डेफिसिट जो स्टेट का it is of 2.8% of GDP, right. मगर यहाँ पे एक मेजर जो हमारी गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है इस, इस कोविड पेंडेमिक के कारण, ये हमको पढ़ना पड़ेगा कि यहाँ पे इस फिनेंशियल ईयर के लिए Atma Nirbhar Bharat पैकेज के थ्रू जो लिमिट ऑफ बोरोइंग होती है स्टेट्स की वो बढ़ा दी गई है। तो ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट के हिसाब से 2% तक स्टेट एडिशनल बोरोइंग अब कर पाएंगे, जो कि है लगभग 4.27 lakh crore rupees. Of this additional 2% borrowing जो है ये स्टेट्स को अलाउ की गई है। पहली इंस्टॉलमेंट में 0.5% बोरो कर सकती है which is untied for all the states. Second part में 1% कर सकती है। अब ये जो हमने point five, one, two point, point two five पढ़ा, ये जो चार स्पेसिफिक स्टेट लेवल के रिफॉर्म्स हैं इसको इंप्लीमेंट करने के बाद में इनको ये पैसा मिलता जाएगा। जैसे one nation one ration card system को अगर इंप्लीमेंट करा तो पैसा मिलेगा, ease of doing business reform में अच्छा काम किया तो पैसा मिलेगा, urban local body utility reforms किया तो पैसा मिलेगा, और पावर सेक्टर में रिफॉर्म्स किया तो पैसा मिलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कि 0.5% पैसा सारे स्टेट्स को मिल जाएगा। उसके बाद में 1% पैसा जो ये चार लेवल्स हैं इसमें हर किसी का वेटेज 0.25 है, इसके हिसाब से मिलेगा। फिर इसके बाद दोस्तों हमारी government of India on the behalf of states 5 instalment में 54,000 करोड़ रुपीस बोरो करके स्टेट और यूनियन टेरिटरीज को पास ऑन कर चुकी है। और साथ ही साथ इस पेंडेमिक को देखते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो ये स्पेशल वन टाइम डिस्पेंसेशन करते हैं स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड में, इन्होंने इसको एक नोटिफाइड डिजास्टर कह के असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए एसडीआरएफ को भी फंड रिलीज किया है ताकि States को या एसडीआरएफ को पैसा मिल पाए, amounting to 11,000 crore rupees something to state government in April 2020। तो अब जो स्टेट की लिमिट है जिसमें वो एसडीआरएफ के थ्रू स्पेंड कर सकते हैं, it was raised also to 50% in order to support them in containment areas. तो दोस्तों this is all about this chapter. I hope आपको इस चैप्टर में बहुत चीज़ें सीखने को मिली होंगी। आपने स्टैटिक पोर्शन बहुत अच्छे से समझा होगा, कैसे डेफिसिट, कैसे हमने बजट का पार्ट पढ़ा, कैसे हमने उसके ट्रेंड्स देखे, ये सब आपने बहुत बेहतर तरीके से सीखे होंगे। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Also if you have any doubt related to this topic, feel free to ask in the comment. In the end, keep shining, have a good day. Thank you for hearing us. Also, if you want to download the PDF of this, you can go to our Telegram channel. Thank you.